विकेंड पर एकी बिल्डिंग में काम करने वाली कूब वरकर्स एक लीफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तब कोई भी आने ने वाला था कहानी में ट्विस्ट दव आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन एक होलिवड की थ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग में बहुत अच्छी है तो अंतक इस वीडियो को ज़रू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बीना किस दिरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में गारेटर जैनिवर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाजे से उन्हों ने ब्रिक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइज करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइज था नेकसीन में हम अमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है इसका नाम है काय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उपर एक की लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते उसे कमफरेबल फिल कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तभी अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं करा था इन्होंने अलाम विगरा दभाने की कोशिश की और कुछ भी वक नहीं करा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरे को नोटिस किया कैमेरे में वे विगरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी के हल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लीफ में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे, सैटरेडे, संडे और दो दीन की छुट्टी थी गाय ने जेनिफर को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लीफ के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जेनिफर ने कहा कि कभी-कभी ये लीफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है काय को अचानक से आईड़ आया कि लीफ के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लीफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो चुक कर जेनिफर को ऊपर की सिलिंग चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राया किया पर कुछ भी नहीं हुआ एक घंडा बीद गया और जेनिफर रेलाइस करती है कि अब उसकी flight उसने miss कर दिया वो गुसा हो गे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगे उसे प्यास लगी थी तो गाय ने उसे अपनी बॉटल दिया जेनिवर उसका पानी बेने से मना कर दिया पर गाय ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी wine की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है wine की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जेनिवर ने भी अपनी पर्स से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पहले दोनों बहुत अस्ते हैं उसने विर बानी पी लिया था वो गाय को एस जेश चर एक चौकलेट दे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते हैं अब इसके बाद और चार घंटे पीट गए थे उसे पी करना था पर गाय के सामने इस तरीके से टॉलेट करना है उसे अजीब लगता है गाय ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज़ है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूटने के लिगाती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लीफ में जो ड्रॉइंग बनी थी उसी ड्रॉइंग को कम्प्रीट कर लेती है जेनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी girlfriend वेगराने है जो तुम अगर घर पर ना हो तो पुलिस को call करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जेनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे surprise देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों realize करते है कि वो कितने same है गाय ने फिर wine की bottle खोल ली time pass करने के लिए दोनों एक दूसरे की drawing बनाने लगते है काय ने जैनिफर की बहुत ही अच्छे से drawing बनाई थी पर जैनिफर उसके एक funny से drawing बनाती है जैनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो picture बनाई इसे में मेरी profile picture रहोंगी बाते करते करते खाने पर discuss करने लग गये तो उने भुगे थे तो जैनिफर ने कहा कि subject हम change करते है अलग-अलग topic पर discuss करते हुए एक दुसरे के partner के साथ crazy story ये बताने लग जाते है जैनिफर गहती है कि एक बार में मेरे boyfriend के साथ library में intimate हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक cover कर दी है हम एक बाद drive पर गए थे वोई पर intimate हुए थे ये सब बताते हुए उसे जैनिफर के लिए feelings आ गए जैनिफर को भी इससे कोई भी problem नहीं था फिरे दोनों यही पर intimate हो जाते है इंटिमेट होने के बाद गाई ने जैनिफर से गा कि तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हो ये बाद जैनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो उससे गया थी कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना चाहती थी गाई को इस बात में बहुत हर्ट कर दिया गयता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुम्हें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिट में होने की बावचूती एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से चानते भी नहीं अजानक से गाय का बिहेवेल चेंज हो गया वो अवने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जूट कहा था इसी बिल्डी में अकाउंटन्ट है उसने कन्वेस किया कि सब कुछ मैंने प्लान किया था वो जेनिफर के साथ एक दूसरे को जानने के लिए चांज चाता था वो जाता था कि जेनिफर उसे पहजाने इसी वज़ेश उसने सब कुछ किया था वो अपने बॉकिट से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूँगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भुगतना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बन कर दी जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दी है पर गाये ने उसे पकड लिया जेनिफर स्ट्रगल करते हो लिफ की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब एक्ट्वल में इस lift में first गये थे Jennifer गुसा होकर अपने शू से guy को unconscious कर देती है उसे चेक करने के लिए आई पर guy conscious था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है Jennifer के होश में आने के बाद गाय उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहाले हमें हमारे बीच में कोई भी distraction नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए practically हमारे पूरी relationship इस lift में हो गई हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और break up भी हो गया जैनिवर अब भी बहुत गुस्सा थी उसने अपने फियांसे के लिए जो gift लाया था कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के पॉटल से उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिवर से गहता है कि तुम मुझे support दो मैं उपर जाकर इस lift को खोल दूँगा जैनिवर उस पर बिलियू नहीं करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुम्हें open कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिवर ने कही वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा time spent किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूँगी गाय भी फिर उसे help करने के लिए मान जाता है और जैनिवर उपर आके उपर आने के बाद जैनिवर ने उसे धूखा दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बनाकर उपर उपर आ जाता है जैनिवर ज़रा ज़ादा उपर जली गई थी वो डोर को पकड़ने वाली थी तब ही नीचे से गाय आया और उसे पकड़ कर फिर से लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिवर होश में आ गए लिफ्ट तैसने थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आप बनाने की कुशिश की गाय को होश आने के बाद हो गयता है यह सब वर्क नहीं करेगा हमें बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिवर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस ने का तुम सब कुछ अभी कनफेस कर दो अगर गाय ने ऐसा नहीं किया तो जैनिवर उसे बहुती बुरी तरीके से हर्ट करने वाली थी काय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जैनिवर फाइनल उसे पुछती है तुमने इस सब किया क्यों गाय कहता है कि मैं हर रोज तुम्हें देखता था तुम बहुत ही ब्यूटीफूल थी पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोच नहीं कर पाता मैं हमेजा से सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चुल में एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुम्हें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ में इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिरेंट हो गया उस पर चार्जेस लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो सिक्स मन्स में वह बाहर आ गया पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम ने विलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिचुएशन खराब हो गए और उसे सिक्रिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जेनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी ओल लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निकसिन में हम देखते हैं कि मैट के साथ काम करने वाला सिक्रिटी गार्ड या अपनी गल्फरेंड को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने निवाला था पर गल्फरेंड को यहाँ लेकर आया वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में जैनिफर और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी हेल्फ करने के लिए पहुश गया फ्रेंडाय और लिफ को ओपन करने की कुशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस आता है तबी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दिया गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तबी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बॉडी रख देता है जैनिफर को ले जाकर अपनी काड़ी की ट्रंग में टाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोटिस किया वो इसके बॉइफरेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड ज़रा सस्पिशस होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार डालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो ले कर गया वो थ्रेश के अन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंग खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत जादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को इसने मार डाला गाए को ही डिस बिट में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डालती है इसे के साथ ये मूवी एंड हो गए अगर आपको ये वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल रिटोवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ दब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये